Hello friends, welcome to Annu miss. मैं अनुराधा स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म annumiss पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और आज की इस video में हम लोग जो है मैथ को ही कंटिन्यू करेंगे और मैथ में हम लोग देखेंगे sheshafal पर आधारित प्रश्न। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछने के चांसेस बने रहते हैं, चाहे वो कोई भी टेट हो, सुपर टेट हो, जरूर इसमें से क्वेश्चन पूछने की संभावना होती है। ठीक है, चलिए देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बोर्ड पर हमने कुछ क्वेश्चन लिखा हुआ है। इस प्रकार के क्वेश्चन में हमें ये बताना होता है कि sheshafal क्या होगा। देखिए, नॉर्मल तरीके से अगर कोई भी नंबर दिया हो, जैसे मान लीजिए five four three two one भागे मान लीजिए पैंसठ, ठीक है, इसे सॉल्व करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, अगर इसमें से sheshafal निकालना हो तो इसमें हम लोग नॉर्मली जो है पैंसठ से भाग देते हैं और जो sheshafal आता है वो हमारा आंसर हो जाता है। लेकिन अगर संख्याएं जो है घात के रूप में दी गई हो, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ठीक है, और घात वो भी छोटी घात नहीं, घात जो है बड़ी बड़ी घात हो, तो नॉर्मल तरीके से जो है सॉल्व कर पाना ये जो है इम्पॉसिबल होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं किस प्रकार से जो है हम लोग इस प्रकार के सवाल को सॉल्व करेंगे। देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन से अगर हम स्टार्ट करें, सबसे पहला क्वेश्चन है पैंसठ के power संतानवे भागे चौंसठ, तो sheshafal इसमें क्या होगा। यानी कि इतने में जो है हमें चौंसठ से भाग देना है और हमें बताना है कि इसमें sheshafal क्या बचेगा। तो देखिए, इसे सॉल्व करने का तरीका ये है, पहली बात तो नॉर्मल तरीके से ये सॉल्व नहीं होगा क्योंकि पैंसठ का हम लोग संतानवे बार गुणा करेंगे, फिर उसके बाद जो है उसमें हम लोग चौंसठ से भाग देंगे और sheshafal हम लोग ज्ञात करेंगे, तो ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता है। ठीक है, ऐसे नहीं सॉल्व करना है। देखिए, सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जो ये घात दी गई होती है इसको हम लोग थोड़े टाइम के लिए भूल जाएंगे। ठीक है, ऐसा नहीं कि हमेशा के लिए भूल जाएं, अगर हमेशा के लिए भूल जाएंगे तो आंसर गलत आ जाएगा। इसको थोड़े टाइम के लिए अपने दिमाग से निकाल दीजिए। मान लीजिए कि केवल पैंसठ दिया हुआ है और इसमें हमें चौंसठ से भाग देना है, तो आप बताइए कि पैंसठ में अगर चौंसठ से भाग दिया जाए तो sheshafal क्या बचेगा। भाग जो है एक बार जाएगी, ठीक है, और sheshafal जो है एक बचेगा। क्लियर, इतना तो क्लियर है। ठीक है, तो पैंसठ में अगर चौंसठ से भाग देंगे तो sheshafal एक बचेगा। इसको हम लोग इस पैंसठ के ऊपर जो है लिख लेते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि ये जो शेष आया हुआ है पैंसठ में भाग देने पर एक, इस एक के power हम लोग जो ये घात थोड़े टाइम के लिए भूल गए थे, अब ये power जो है इस एक पर चढ़ा देंगे, यानी कि ये हो जाएगा एक के power संतानवे। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, एक के power संतानवे का मान कितना आता है, एक आता है। बस यही जो है हमारा sheshafal आएगा और ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत इजी है सवाल, बस थोड़ा सा समझना है। जो घात है उसको थोड़ा टाइम के लिए जो है भूल जाइए। उसके बाद जो यहाँ बेस में दिया हुआ है आधार में, उसमें जो है इससे अगर हम भाग देंगे तो पैंसठ में चौंसठ से भाग देने पर sheshafal एक बचेगा। उसके बाद ये जो शेष आया है इस शेष के जो है संतानवे power कर देंगे, यानी कि जो power है वो उस sheshafal के power कर देंगे और उसको सॉल्व कर लेंगे, जो आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक और सवाल से देखते हैं। देखिए पचहत्तर गुणे छिहत्तर बटे बहत्तर, तो इसमें बताइए कि शेषफल क्या आएगा। इसमें भी जो है हम लोग अब ये नहीं करेंगे कि पचहत्तर का छिहत्तर में गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद जो आएगा उसमें जो है हम लोग बहत्तर से भाग देंगे, ऐसा नहीं करना है। हम लोग जो है बारी बारी से देंगे, एक बार पचहत्तर में भाग दे लेंगे, एक बार छिहत्तर में भाग दे लेंगे, ठीक है। देखिए पचहत्तर में अगर बहत्तर से भाग देंगे तो भाग जो है एक बार जाएगी, शेषफल कितना आएगा तो तीन आएगा। देखिए अगर डाउट है तो आप ऐसे भाग दे करके देख सकते हैं। पचहत्तर में अगर बहत्तर से भाग देंगे तो भाग एक बार जाएगी, जाएगी कि नहीं, और यहाँ पर शेष जो है तीन बचेगा। तो हमें शेषफल से मतलब है, भागफल से कोई मतलब नहीं है। तो अब यहाँ पर जो तीन शेष बचा हुआ है, अब इस पचहत्तर के ऊपर जो है हम लोग यहाँ पर तीन लिख लेंगे, ठीक है। अब देखिए छिहत्तर में अगर बहत्तर से भाग देंगे तो ये आ जाएगा हमारा शेषफल चार, ठीक। अब बस क्या करना है, ये जो शेषफल आया है यहाँ पर बीच में मल्टीप्लाई है तो इसका भी आपस में हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी कि थ्री इंटू फोर कर देंगे और ये हो जाएगा चार तिया बारह, ठीक है। ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ? यानी कि बारी बारी से हम लोग जो है इसमें भाग देंगे, और अगर यहाँ प्लस रहता तो इसमें प्लस कर देते, लेकिन यहाँ पर मल्टीप्लाई है तो इन दोनों का जो है आपस में गुणा होगा तो चार तिया बारह हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। छियानवे के power एक सौ ग्यारह बटे संतानवे, और इसमें बताना है क्या शेषफल, कि शेष क्या बचेगा। इसमें भी सबसे पहले हम लोग जो है इस power को जो है भूल जाते हैं। छियानवे में जो है अगर हम संतानवे से भाग देंगे तो क्या आएगा। अब देखिए यहाँ पर भाग कैसे देना है, एक चीज और ध्यान दीजिएगा, जब हम ऐसे भाग देंगे तो ये प्लस में भी आ सकता है और माइनस में भी आ सकता है, ठीक है। तो देखिए जो इसके करीब रहता है भाग उतनी ही बार ले जाते हैं। देखिए ऊपर जो है छियानवे है और नीचे संतानवे है। अगर छियानवे में हम लोग जो है संतानवे से भाग देंगे, ठीक है, तो पहली बात तो इसमें भाग जाएगी नहीं, ठीक है, जीरो बार जाएगी, लेकिन जीरो बार हमें भाग नहीं ले जानी है, ठीक, क्योंकि जब हम जीरो बार ले जाएंगे तो ये जो शेषफल आएगा ये बहुत बड़ा आ जाएगा और कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होगी। तो वैसे तो आप ले जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन इजी बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मान लीजिए अगर हम भाग जो है एक बार ले जाते हैं, यहाँ पर संतानवे कर देते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम लोग माइनस करते हैं, इतना क्लियर है। तो जब यहाँ पर माइनस करेंगे तो ये संतानवे में से अगर छियानवे घटाएंगे तो ये माइनस वन आएगा, ठीक है, यानी कि शेष जो है वो माइनस वन आ गया। अगर यहाँ पर दो बार ले जाते हैं तो ये बड़ा आ जाएगा, दो बार नहीं ले जाना है क्योंकि दो बार ले जाएंगे तो ये बड़ा आ जाएगा। तो हम लोग जो है एक बार ही ले जाते हैं, यानी कि अगर ये संख्या छोटी है, ठीक, तो हम लोग नीचे से जो भाग ले जाएंगे जिससे भाग देना है उससे जो है हम लोग एक बार भाग ले जाते हैं, और ऐसे में जो मान आता है, जो शेषफल आता है वो माइनस में आता है, ठीक है।
तो देखिए बस आप ऐसे समझिए कि यहाँ पर छियानवे है, यहाँ पर संतानवे है। अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे, ठीक है, तो इससे जो है ये कितना अधिक है, एक अधिक है, ठीक है, तो और ये छोटा है तो यहाँ पर ये माइनस में आ जाएगा अब, ठीक है, ये माइनस में आ जाएगा। अब उसके बाद ये माइनस वन हो जाएगा और ये पावर जो है अब यहाँ पर हम इसके पावर कर देंगे, तो माइनस वन के पावर एक सौ ग्यारह, तो एक सौ ग्यारह एक विषम संख्या है, ठीक है, तो माइनस के पावर अगर कोई भी विषम संख्या होती है तो उसका आंसर जो है माइनस में आता है, तो ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। अब देखिए, अब ऐसा नहीं कि ये हमारा आंसर हो जाएगा, ये आंसर नहीं होगा क्योंकि sheshafal जो है कभी भी माइनस में नहीं आता है, ठीक है, ये पॉजिटिव ही रहेगा, यानी कि प्लस में ही रहेगा। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि जो भाजक होता है जिससे हम लोगों ने भाग दिया है उसमें से ये जो आया है हमारा शेष, ठीक है, इसको हम लोग माइनस कर देंगे, यानी कि संतानवे में से एक घटा देंगे, ये आ जाएगा कितना, छियानवे, ठीक है, आ गया। तो इस तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा और वीडियो देखने के साथ साथ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते चलिए। चलिए कुछ और भी सवाल हम लोग देख लेते हैं जो कि, जो भी कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। इससे थोड़ा सा जो है एडवांस कैसे पूछा, पूछता है एग्जाम में, ठीक है। देखिए नेक्स्ट सवाल है चौंसठ के पावर तिरासी माइनस बीस बटे पचहत्तर और इसमें बताना है कि शेषफल क्या होगा। तो वही प्रोसेस करना है। सबसे पहले अलग-अलग जो है इसमें हम लोग भाग देंगे पचहत्तर से, तो चौहत्तर में अगर पचहत्तर से भाग देंगे तो आप देख सकते हैं कि अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे तो ये अधिक है, यानी कि जिससे भाग दे रहे हैं वो अधिक है, तो शेषफल यहाँ पर माइनस में आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है चौहत्तर से पचहत्तर एक अधिक है, ठीक, तो यहाँ पर जो है माइनस एक आ जाएगा, ठीक है। इसे जो है आप ऐसे समझ सकते हैं कि जिससे हम लोग भाग दे रहे हैं अगर वो बड़ा है और जिसमें दे रहे हैं अगर वो छोटा है तो जिससे दे रहे हैं वो कितना बड़ा है वही चीज़ माइनस में यहाँ पर लिख देंगे, यानी कि माइनस में उतना ही शेष आएगा, ठीक है। अब 20 में अगर हम जो है 75 से भाग देंगे तो अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अगर हम एक बार भाग ले जाते हैं, ठीक है, 75 से, तो ये अगर हम 75 देखें कि कितना अधिक है तो ये 5 और ये जो है 5 2 7, यानी कि 55 जो है अधिक हो रहा है ये, यानी कि जब हम लोग एक बार भाग ले जाएंगे तो यहाँ पर माइनस पचपन जो है शेष बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो है इससे भी बड़ा आ जा रहा है, कैलकुलेशन लंबा होगा। अगर हम यहीं, अ, जो है जीरो बार अगर भाग ले जाते हैं, ठीक है, तो जीरो बार भाग ले जाएंगे तो यहाँ पर जो, अ, शेष बचेगा ये 20 बचेगा, बचेगा कि नहीं बचेगा। तो यहाँ पर हम लोग अपनी सुविधा के लिए भाग एक बार ना ले जा करके भाग जीरो बार ले जाएंगे तो ये शेषफल जो है अब हो जाएगा हमारा 20, ठीक है। इतना क्लियर हुआ।
अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। ये माइनस के पावर 83 हो जाएगा और माइनस हो जाएगा और ये जो शेष है वो 20 हो जाएगा, ठीक। अब माइनस के पावर 83 है तो ये देखिए जो 83 है ये विषम है, ठीक, और माइनस के पावर अगर कोई विषम संख्या आ रही है तो ये माइनस में आएगा और माइनस यहाँ पर ये 20, ठीक। तो इस तरीके से ये हो जाएगा माइनस वन माइनस बीस और ये हो जाएगा आपका माइनस इक्कीस। अभी हमने बताया कि जो sheshafal है वो कभी भी जो है न निगेटिव नहीं होता है, ठीक है। तो निगेटिव नहीं होता है, अगर निगेटिव में आ जाए तो जो भाजक होता है जिससे भाग दे रहे हैं उसमें से जो है इसको हम लोग माइनस कर देते हैं। तो ये पचहत्तर और माइनस इक्कीस, तो ये कितना आ जाएगा, पाँच में से एक जाए चार आ जाएगा और ये जो है पाँच दो सात, यानी कि ये आ जाएगा हमारा चौवन और यही फाइनल आंसर होगा, ठीक है। उसी प्रकार से अगला सवाल देखिए, 108 के पावर 120 माइनस एक सौ दस बटे एक सौ सात, ठीक है। इसमें भी हम लोग अलग अलग भाग देंगे। 107 से अगर हम 108 में भाग देंगे, ठीक है, एक बार भाग जाएगी और शेष जो है एक बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर ये जो है एक शेष बचा और 110 में अगर हम 107 से भाग देंगे तो ये कितना अधिक है, जो है सात तीन दस तीन, यानी कि यहाँ पर ये जो शेष बचेगा ये तीन बचेगा, ठीक। अब एक के पावर 120 करेंगे तो इसका मान एक ही आएगा, ठीक। तो ये एक हो जाएगा माइनस ये तीन हो जाएगा और ये आ जाएगा माइनस टू। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है माइनस में आ गया, तो माइनस में आ गया तो इसमें से जो है इसको हम लोग घटा देंगे तो ये हो जाएगा 107 माइनस दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 105 और ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो उम्मीद है कि आपको जो है सारे कंसेप्ट समझ में आए होंगे। एक और सवाल हम लोग देख लेते हैं जो कि इससे जो है थोड़ा सा हट के है, ठीक है। देखिए तीन के पावर साठ बटे अस्सी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो संख्या है ये जो है बहुत ज़्यादा जो है इस संख्या से छोटी है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे कि ये जो घात दिया हुआ है इसको अब हम लोग तोड़ेंगे, ठीक। तोड़ करके ये जो संख्या दिया हुआ है इसको हम लोग इसके आसपास लाने की कोशिश करेंगे, ठीक। तो देखिए साठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर जैसे तीन के पावर पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह चौके साठ लिख सकते हैं। तो तीन के पावर चार अगर कर दें और इसके पावर जो है पंद्रह कर दें, और आप जानते हैं कि इस प्रकार का अगर दिया होता है तो घात का जो है घात में गुणा हो जाता है, तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो पंद्रह चौके साठ यानी कि तीन के पावर साठ ही आएगा, ठीक है। तो इस इसको जो है हम लोग इस रूप में लिख सकते हैं, बटे यहाँ पर अस्सी हो गया, ठीक है। अब तीन के पावर चार को हम लोग सॉल्व करेंगे तो तीन त्रिके नौ त्रि सत्ताईस तिया इक्यासी, ये हो जाएगा इक्यासी और बटे अस्सी, और ये इक्यासी के पावर हो जाएगा अब पंद्रह।
ठीक है, यानी कि टोटल इसको हम लोग इस रूप में लिख सकते हैं। अब देखिए, अब जो है भाग बहुत ही आसानी से चली जाएगी। यहाँ पर इक्यासी है, यहाँ पर अस्सी है, तो एक बार भाग जाएगी और शेषफल कितना बचेगा, यहाँ पर एक बचेगा। ठीक, अब एक के पावर, ये पावर कर देंगे तो एक के घात हो जाएगा पंद्रह और ये हो जाएगा हमारा आंसर एक, यानी कि यही जो है हमारा शेषफल आएगा। ठीक है, तो इस प्रकार का अगर सवाल दिया हो जिसमें कि ये जो संख्या है ये बहुत ज़्यादा जो है छोटी हो नीचे वाली संख्या से, यानी कि जिससे भाग दे रहे हैं, तो जो घात है इसको हम लोग तोड़ करके जो है ऐसा करते हैं कि ये जो संख्या है इसके आसपास आ जाए, या तो थोड़ा सा अधिक हो या तो थोड़ा सा कम आए। ठीक है, और उसके बाद जो है और ऐसे जो है हम लोग इसे सॉल्व करके और आंसर निकाल लेते हैं। ठीक है, तो आज के इस video में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर आपको चैनल पसंद आ रहा हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि जब भी वीडियो जाए तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे तो एक बेल आइकन दिख रहा होगा, उस पर भी प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नए video में नए सेशन के साथ। Thank you.